Hello students and aspirants, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel daily GS dose पर। हमेशा की तरह एक बार फिर हम हाजिर हो गए हैं अपने अपडेटेड current affair वीडियो के साथ। तो इस छोटे से वीडियो में आज हम बहुत ही important current affair डिस्कस करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे पढ़े भारत कैंपेन की। हाल ही में ये एक दिसंबर, एक जनवरी 2022 से ये न्यूज़ में रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, विस्तार से डिटेल से आज चर्चा करेंगे इस टॉपिक पे। बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। शुरुआत करते हैं इस 100 डे रीडिंग कैंपेन से, जो कि पढ़े भारत है जिसका नाम, और जिसे हमारे जो Education Minister धर्मेंद्र प्रधान जी ने है उन्होंने ये लॉन्च किया है। शुरुआत करते हैं पढ़े भारत 100 डेज रीडिंग कैंपेन। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 1 जनवरी 2022 को 100 दिवसीय पठन अभियान शुरू किया गया है। तो बहुत ही सरल लफ्जों में लिखा हुआ है कि 100 दिन का ये पठन अभियान है, यानी 100 दिन का Literacy Campaign है ये, जिसमें बच्चों को बहुत बेसिक फंडामेंटल नॉलेज जो है हर सब्जेक्ट की वो दी जाएगी और उन्हें 100 दिन में इस योग्य बना दिया जाएगा कि वो लिटरेट पीपल की कैटेगरी में फॉल करें। अभियान बाल वाटिका और कक्षा आठवीं के बीच कक्षाओं में पढ़ने वाले छात्रों पर केंद्रित होगा। Union education minister Shri Dharmendra Pradhan ji launched a 100 days reading campaign पढ़े भारत, और जो मेन फोकस रहेगा वो एट्थ क्लास के बच्चों के ऊपर रहेगा। आगे हम बात करते हैं पूरे अच्छे से क्या उन्होंने ट्विटर पे पोस्ट किया और कैसे कैसे उन्होंने कौन-कौन सी बुक जो है वो हमारे लिए लॉन्च करी है इस 100 डे रीडिंग Literacy Campaign में। आइए जानते हैं। सो, uh, ये उनका एक ट्वीट है जो मैं शेयर कर दी हूँ आपके सामने, अपने स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। I am sharing the names of these 5 books that I have picked to begin reading. I encourage everyone, especially my young friends. ये यंग फ्रेंड्स उन बच्चों को संबोधित कर रहे हैं जो एट्थ कक्षा तक के बच्चे हैं, जो पढ़ाई से अभी अनभिज्ञ हैं, दूर हैं किसी कारणवश, और उन्हें अब लिटरेसी से इस कैंपेन से जोड़ने की जो पहल की गई है, उनको ये संबोधित करते हुए कह रहे हैं कि my little young friends to adopt the habit of reading books, also do share me with me what you are reading and what I should read next. Hashtag पढ़े भारत। तो आप देख रहे हैं इन्होंने 5 बुक्स की लिस्ट दी हुई है आपके सामने। अगर आप देखें तो ये स्क्रीन्स पे भी आपको बहुत अच्छे से विजिबल हो रही होंगी। ये आपके सामने 5 बुक्स हैं एटॉमिक हैबिट्स, ये जो हम आपके सामने स्क्रीन में मार्क कर रहे हैं। बहुत ही अच्छे से मैं आपको ये 5 बुक्स के नाम बता रही हूँ। अगर आप चाहें तो इस पर शॉर्ट नोट्स क्रिएट कर सकते हैं अपनी current affairs की रजिस्टर में या wherever you make your notes of current affairs. बात करते हैं, पहली किताब का नाम है एटॉमिक हैबिट्स, जिसको लिखा है जेम्स क्लियर ने। तो ये जो आप बुक देख रहे हैं एटॉमिक हैबिट्स, जेम्स क्लियर की द्वारा लिखी गई ये किताब है। ये उन 5 किताबों में है जो हमारे union education minister Shri Dharmendra Pradhan ji ने है। उन्होंने 100 दिन के Literacy Campaign में ये 5 बुक्स बच्चों को पढ़ने के लिए सजेस्ट की हैं। पहली बुक है atomic habits by James Clear, little book of happiness by Ruskin Bond. ये आप देख रहे हैं येलो कलर का यहाँ पे, अ, ये हाईलाइटेड बुक है और इसी की बात मैं कर रही हूँ।
Little book of happiness, Ruskin Bond इसके ऑथर हैं। अगली बुक की बात करें तो रिफ्लेक्शंस बाय स्वामी विवेकानंद, हम इस किताब की बात कर रहे हैं फिलहाल के लिए। ये जो आप देख रहे हैं रिफ्लेक्शंस बाय स्वामी विवेकानंद जी, ये तीसरी बुक है इस सीरीज की। अगर हम चौथी बुक और पांचवी बुक की बात करें तो ये बंगाली बुक है Chilka by Kabibra Radhanath Roy and Atonement by Fakir Mohan Senapati. ये उड़िया राइटर हैं and they basically have written in a different regional language. तो ये पांच बुक जो हैं सजेस्ट की गई हैं बच्चों को पढ़ने के लिए 100 दिन के Literacy Campaign में। और, अ, कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट कोट्स और, अ, अच्छे जो मोटो हैं वो भी शेयर किए गए हैं। Books are not, uh, books not only impart knowledge but they also impart personality and life, and that is the hobby of book which leads to a wonderful satisfaction. Let us cultivate a lifetime habit of reading book that is, uh, starting with this 100-day literacy campaign called Padhe Bharat, a nationwide initiative for creating a joyful reading experience. कई बार जो होते हैं स्टेट लेवल के जो एग्जाम्स होते हैं, सेंट्रल लेवल के जो एग्जाम्स होते हैं, उनमें ये बारीकियां जो हैं किसी भी, अ, कैंपेन का जो मोटो होता है या कितने दिन की अवधि रखी गई है उसके पूर्णता होने की या कौन सी बुक सजेस्ट की गई है, इस तरह की जो कुछ डिटेलिंग्स होती हैं वो क्वेश्चंस में हमारे पास आ जाती हैं क्वेश्चन फॉर्म में और हमारा जो पेपर है वो कहीं ना कहीं टफ कर देती हैं। तो कहीं पे भी आप फंसे नहीं पेपर के थ्रू, अगर आप किसी भी पेपर की प्रिपरेशन कर रहे हैं आने वाले, तो इस वजह से आपको ये सारे डिटेलिंग्स इस छोटे से वीडियो में बिल्कुल हम अवेलेबल कराएंगे। आगे बढ़ते हैं, छोटा सा एक गो थ्रू ले लेते हैं, एक समरी ले लेते हैं इस कैंपेन की। तो पहला पॉइंट कह रहा है Padhe Bharat campaign will focus on children studying in Bal Vatika to grade 8, यानी कि हमारे जो लोअर नर्सरी की जो लेवल होता है, जो स्टेज होता है, वहां से एट्थ क्लास, एट्थ ग्रेड तक के बच्चे जो है इस पढ़े भारत, भारत कैंपेन में उसका एक हिस्सा बनेंगे, they will be included. Next point, the reading campaign will be organised for 100 days 14 weeks, यानी कि 14 हफ्तों का ये पूरा कैंपेन है, Literacy Campaign है, जो कि 1 जनवरी 2022 से शुरू हो चुका है और इसका जो समापन है वो होगा 10 अप्रैल 2022 को। आगे चलते हैं। This campaign is in alignment with the National Education Policy. हमारी जो ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी 2020 में, उसी से पूरी अलाइंड ये Literacy Campaign है, which emphasizes on promotion of, uh, promotion of joyful reading culture for children by ensuring availability of age appropriate reading books for children in local, mother tongue, regional and tribal language. बहुत ही एक important point है, अगर आप इस, अ, पूरे Literacy Campaign का सार जानना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत ही important point है। आइए गौर करते हैं इस पे कि क्या कहा जा रहा है। सिंपल से कहा जा रहा है, अगर आप देखें कि बच्चों के अंदर जो जॉयफुल रीडिंग कल्चर हैबिट होती है उसे हमें इम्प्रूव करना है, यानी उस चीज़ को हमें एम्फसाइज करना है, उसे बच्चों के अंदर इंस्पायर करना है कि वो जॉयफुल रीडिंग करें, यानी पढ़ाई को एक बहुत ही हेल अच्छे तरीके से, बहुत ही हेल्दी तरीके से इनगल्फ करते हुए चले अपने अंदर। और दूसरी चीज़ जो उन्होंने बहुत अच्छे से मेंशन की है वो ये है कि जो एज अप्रोप्रिएट बुक्स होती हैं, यानी बच्चों की ऐसी किताबें जो उनके एज के अकॉर्डिंग होती हैं कि किस एज के बच्चे को कौन सी किताब पढ़नी चाहिए, उस पर फोकस किया है और कहा है कि वो किताब उनकी local mother language, regional language या ट्राइबल लैंग्वेज में ही होनी चाहिए, जो कि एक बहुत अच्छा जरिया है, एक बहुत ही अच्छी हैबिट इनकलकेट करेगा बच्चों के अंदर अपने रीजन, अपने कल्चर से जुड़ने के लिए, which is a very good point that should be appreciated. आप भी अपने व्यूज़ और ओपिनियंस हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये 100 डे Literacy Campaign का पर्टिकुलर ये जो पॉइंट है that is basically emphasizing the age appropriate reading books of children in their local mother tongue, regional tongue, tribal language, तो ये कितना सही एक नज़रिया है हमारा जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी की तरफ से शुरू किया गया। आप अपने व्यूज़ जो है ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलते हैं अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट कह रहा है the 100 days reading campaign will also focus on Indian languages including mother language, local, regional language. It is in this regard 21st February, which is celebrated as International Mother Tongue Day, has also been integrated with this campaign. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, फिर से मैं इसको यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूँगी कि यहाँ पे ये जो साफ-साफ मेंशन है 21st February is celebrated as International Mother Tongue Day, यानी आपकी जो भी मातृभाषा है, मदर टंग है, उस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए जो डेट असाइन की गई है हमारे भारत देश में, दैट इज 21st फरवरी। तो ये जो महान डेट है ये भी इस कैंपेन का हिस्सा है, एक बहुत ही अहम हिस्सा है, क्योंकि 10 अप्रैल जो कि समापन का 100वां दिन होगा इस Literacy Campaign का, उसके अंदर ये डेट इंक्लूडेड है और कहीं ना कहीं काफ़ी इसका अपने आप में महत्व है। चलते हैं अगले पॉइंट पे। This day will be celebrated with the activity of कहानी पढ़ो अपनी भाषा में, reading story in your own language across the country by encouraging children to read in their mother tongue or local languages. यानी आपको अपनी भाषा में कहानी पढ़नी है, अपनी रीजनल लोकल लैंग्वेज में, मदर टंग में पढ़ना है। This will help in promoting local language and culture of our society. आप देख रहे हैं कि हमने बहुत अच्छे से इसे हाईलाइट कर दिया है, क्योंकि ये जो पॉइंट है ये इस पॉइंट का, इस पूरे कैंपेन का कोर पॉइंट है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप इसको स्टार मार्क कर सकते हैं अगर आप कहीं पे भी शॉर्ट नोट्स क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि ये, अ, इस तरह से क्वेश्चन आपके सामने फ्रेम हो सकता है कि जो हमारा 100 डे का Literacy Campaign है इसका मेन मोटो क्या है। चार ऑप्शंस के साथ अगर आपको ये ऑप्शन कहीं ना कहीं आंसर में मिल रहा है तो ये बिल्कुल सही जवाब है। This will, this particular 100 day Literacy Campaign will promote local language and the local culture of our society in little children और स्टूडेंट्स।
तो इसी के साथ, इस इंपॉर्टेंट मैसेज के साथ आ, हमारे जो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, केंद्रीय हमारे शिक्षा मंत्री हैं, उन्होंने ये Literacy Campaign शुरू किया। एक बार हिंदी में भी हम लुक ओवर ले लेते हैं और फिर समापन करते हैं आज के वीडियो का। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने 1 जनवरी 2022 को 100 दिवसीय पठन अभियान शुरू किया। 100 दिवसीय पठन अभियान यानी पढ़े भारत अभियान छात्रों को उनकी रचनात्मक, महत्वपूर्ण सोच और शब्दावली को मौखिक और लिखित रूप में व्यक्त करने की क्षमता सुधारने में मददगार साबित हुआ। अभियान बाल वाटिका और कक्षा आठवीं के बीच कक्षाओं में पढ़ने वाले छात्रों पर यह केंद्रित होगा। पढ़े भारत अभियान की शुरुआत करते हुए मंत्री जी ने पढ़ने के महत्व को रेखांकित किया कि बच्चों को निरंतर और आजीवन सीखने को सुनिश्चित करने के लिए विकसित करने की आवश्यकता है। इसी अच्छे संदेश के साथ फिलहाल के लिए आज विदा लेते हैं आपसे। उम्मीद करते हैं कि आपको इस 100 डे Literacy Campaign के सारे डिटेल्स बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर स्टिल आपको कोई क्वेरी लेफ्ट आउट होती है तो आप बिल्कुल फील फ्री कीजिएगा हमें कमेंट सेक्शन में उसे बताने से। हम 100% 10% आपको उस क्वेरी से बाहर निकलने के लिए विद सोल्यूशन आउट जरूर हेल्प करेंगे। फिलहाल के लिए विदा लेते हैं आपसे, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जारी रखिए अपनी तैयारी। Keep boosting your preparation with our current affairs video. Do subscribe to our channel and please share this video in your friends and relatives. Thank you for watching.